पिता की डांट से नाराज ITI के छात्र रेलवे स्टेशन की पटरी पर लेटा। ट्रेन आने से पहले GRP इंस्पेक्टर और यात्रियों ने दौड़कर बचाया। जाको राखे साया मार सके ना कोय, लेकिन आत्महत्या करने आया ITI के छात्र को बचाने वाला एक GRP का सब इंस्पेक्टर आज देवदूत साबित हुआ। फ़िरोज़ाबाद ITI में पढ़ने वाला छात्र मनोज कुमार ने आज दोपहर को रेलवे स्टेशन के पास रेल की पटरी पर सिर रखकर आत्महत्या करने की सोची। शिकोहाबाद से ट्रेन आ रही थी, जैसे ही ट्रेन को थोड़ी दूरी पर युवक ने देखा वह रेल की पटरी पर लेट गया। वहीं पर मौजूद GRP के सब इंस्पेक्टर संतोष कुमार और यात्रियों ने देख लिया। सभी लोग उस युवक को बचाने के लिए लपके और चंद सेकंड में ही युवक को पटरी से उठाकर प्लेटफॉर्म पर ले आए। यह सारा नज़ारा रेलवे स्टेशन पर लगे सीसीटीवी में कैद हो गया। वहीं जब हमने GRP के सब इंस्पेक्टर संतोष कुमार से बात की तो उन्होंने बताया कि युवक से उन्होंने बात की थी। दरअसल युवक को उसके पिताजी ने डांट दिया था और कहा था कि तुम अपना मुँह मत दिखाना। इसी को लेकर ही युवक आया और उसने रेलवे स्टेशन पर आत्महत्या की कोशिश की, लेकिन हमने उससे बात की और उसके परिजनों को भी बुलाया। युवक को परिजनों को सौंप दिया।
क्या नाम है भाई साहब?
मेरा नाम संतोष कुमार, मैं सब इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर हूँ GRP में।
क्या घटना हुई थी ये?
यह घटना करीब 12 बजे दिन की है आज की। तो एक लड़का था जिसका नाम अनुज कुमार, पिताजी का नाम संजय कुमार और यहीं हुमायूंपुर फ़िरोज़ाबाद का रहने वाला है। तो विद्यालय B S I T I है, ये रेलवे लाइन के किनारे, उसी में पढ़ता था। तो सुबह घर से नाराज़ होके आया, पिताजी ने कुछ कह दिया था तो नाराज़ होके अपना विद्यालय विद्यालय से चला आया दिन में और यहीं रेलवे लाइन पर प्लेटफार्म नंबर ये तीन है, तीन के पास उधर गाड़ी देख के अचानक लेट गया। गाड़ी जो पीछे करीब एक किलोमीटर पीछे कौशन है, उसकी वजह से स्लो स्पीड में आ रही थी। तो हम लोगों की नज़र पड़ी तुरंत तत्काल आरपीएफ के थे दो जवान और हम लोग तुरंत दौड़े और उसे उठाया, साइड से खड़ा किया, घर वालों को बुलवाया गया, उसके अध्यापक को बुलवाया, भाई विद्यालय से कैसे निकल आया। तो समझा बुझा के फिर घर वालों के साथ जाने दिया उसे। तो वो अपने पिताजी से, पिताजी ने थोड़ा डांट दिया था, काम वाम के लिए कह दिया था, उसी से नाराज़ था और कोई ख़ास ऐसी बात नहीं आई।
अगर आप लोग थोड़ी सी चूक कर जाते या 10 सेकंड 20 सेकंड और लेट हो जाते तो युवक की तो जान चली जाती।
हाँ हाँ बिल्कुल चली जाती। वो तो आगे कौसन था, कौसन की वजह से थोड़ी स्पीड कम थी उसका, तीस का, तीस किलोमीटर का कौसन लग रहा है। और कौसन नहीं होता तो बचाने का भी मौका शायद नहीं मिल पाता।
क्या कह रहा था वो छात्र?
बस वही अपने पिताजी के बारे में बताया कि मुझे डांट दिया था और ये कहा था कि मुँह मत दिखाना, तो मैं उसी गुस्से में चला आया। तो हम लोगों ने समझाया उसे, फिर वो संतुष्ट होकर चला गया। मैंने ऐसा नहीं करते, माँ बाप तो डांटते रहते हैं, समझदार हो। तो हाँ हाँ अरे नहीं नहीं बिल्कुल क्यों नहीं जो है।
आज आपको अच्छा लग रहा है कि आपने एक ज़िंदगी बचाई है।
हाँ, खुशी महसूस होती है अच्छा करने में, अपना कर्तव्य भी है। ठीक है, thank you.